ये podcast पूरा देखिएगा क्योंकि ये बहुती insightful podcast है जो मैंने एक बती सदे हुए बहुती समझदार एस्ट्रोजर तो टकोवर हर्शित राजवीजी के साथ किया है लोगों को माफ करना उनकी गलत बाते भूल जाना ये भी धर्म है मैं भी कभी जब कुंडली दिखाने जाता हूं तो बात होती है योग की के कुंडली में योग है अच्छा योग है बुरा योग है ये योग है क्या कई जगे आपने देखा हो गए बहुत खराब तरीके से ब बदनामी है एक समय मैं अंडरवर्ड डॉन की बात कर रहा हूं एक डॉन क्या उनको मैं डॉन भी क्या कहूं दाउद इब्राहिम को ले लीजिए बड़ी शक्ती थी बड़ा बैठे-बैठे कुछ भी करा लेते थे अब साथ है नहीं है पता नहीं आपके तीसी तरफ मोदी जी ने संगर्स किया और सतकर्मों का चुनाओ किया आज कहां है फिर हम बात करते यह दोशों की बात कि बात हो जाती है फिर आते हैं दौई milli की दौशा चल रही है यह मंगल के क्या चीज किस लगन के लिए कौन सा योग कारक है और एक और टर्म जो बड़ा सुनने में आता है पर यह क्या है कुछ समय से मैं देख रहा हूं कि राहूल गांदी का परिश्रम क्या उन्होंने वो लंबी यात्रा करी हो या उनका जो एक जुड़ाओ देश से जुबन रहा है कही ना कही ऐसे एस्ट्रोलाजर और ऐसे पॉलिटीशन के आप देखते हैं उनके गरहों में शिफ्ट आ रहा है बिल्कुल देखिए जो एक उनकी इमेज थी हो पपू वाली में जो चलती थी इस चेंजिंग उनकी एक अच्छी इमेज सामने आ रही है आप चेक करिए जो हमारे देश के प्रधान मंतरी है यह शुश्वी प्रधान मंतरी रूचक नामक पंच महापुरुश योग उनके लगन में विराजमान के अंदर भाहों में प्रथम भाहों में विराजमान देखिए उनके साहस के आगे कोई टकता दिखाई नहीं पड़ता है कितनी राजनिती पार्टी आये एक हुई नई सरकार बनेगी नहीं होगा अंतता तीसरी बार लगातार पीम बने देश के तो ऐसा नहीं है कि राहुल जी उस इस्तिती में आ नहीं सकते हैं उनको अपने क कुंडली कि कुंडली के आधार पर इस चुनाओ हो गया शादी य casa daim बड़ा कॉमा शांदता है इसली लड़की मांग लेता कभी लडका मांग लेता है मेता चारद फिए ने सब्सक्नाता पर यह क्या मांग लेता कि नोतो सबस्सक्तोर एक्वाउख करता कष्टबहों इसर पहाड़ों पर घूमता और खाली हांस तो जाता हूं। यह कवीता मैंने लिखी थी। और इस कवीता से जूड़ी एक कहानी भी है जो मेरे दिमाग में तब आई थी जब मैंने कवीता लिखी थी। एक आम की गुठली है। उसको एक बच्चा खाने के बाद जमीन पर फेक द जाएगा। कुछ वक्त बीचता है और वहीं मिट्टी में दबा हुआ पड़ा रहता है। उसे लगता है कि अब कुछ हो नहीं सकता। तभी वहां पर गेरुए वस्तर में एक सादू महराज आते है। वह उस गुठली के पास खड़ों के कुछ अपनी मंत्र विद्या कर र बताओ गुठली तो मैं क्या चाहिए। तो गहती है कि मैं काफी वक्त से इस मिट्टी में दबी हुई पड़ी हूँ। मैं वरक्ष नी बढ़ पा रही हूँ। तुन्होंने का कि इसका भी उपाय है। और उपाय है कि हम एक यग करेंगे और तुमपन अपना शुरू हो ज यग किया। गुठली के ऊपर चंदा मिर्त डाला गया गंगा जल डाला गया। कुछ मंत्रों का उचारण किया गया। और कुछ समय बाद उस गुठली में से एक छोटा सा अंकर फूट फूट गया। दिये-दिये करके वह थोड़ा था बड़ा होना चालू हुगा। महरा आम का व्रक्ष बन गया। बस फिर क्या था महराज जी दुबारा में आया उन्हों देखा कि गुठली तो बहुत बड़ा व्रक्ष बन चुकी है। उन्होंने उस व्रक्ष के नीचे अपनी बड़िया सी कुटिया बनाई और वहां पर रोज हवन करने लगे उस आम के आज जब इस पॉड़कास करने के लिए मैं घर से निकल रहा था तो मैंने जब अपना कबर्ड खोला तो मेरे पास तीन डिफरेंट चीजें थी पहनने के लिए जनरल यह पॉड़कास में पहनता हूं तो मेरी एक ब्लू शर्ट टंगी होई थी एक गुलावी कुर्टा टं फिर मैंने का नहीं क्योंकि आज जिन से मुझे पॉड़कास करना है जब तक कि उनके साथ में द्वंद मुद्रा में ना जाओं शायद ओडियंस को उसका पता नहीं चलेगा उस जो हम अंदर से सोच विचार रखते हैं अगर मैं उनकी दिशा में ही बात करने लगूंगा तो शायद वो विचार ना मेरे बहार आएंगे ना उनके बहार आएंगे इसलिए मैंने आज लाल रंग की टीशेट पर यह दिखाने के लिए कि हूं तो मैं आस्तिक पर मैं शायद आज एक नास्तिक की तरह बिहेव करूं आज हमारे साथ पॉड़कास्ट में हैं एक पॉल एक्सलेंट आइकॉनिक अवार्ड है फॉरेवर स्टार इंडिया वार्ड और इंटरनेशनल ब्रिलियंस अवार्ड हमारे साथ हैं आज बहुत ही मजे हुए एस्ट्रोजर जिनका नाम है डॉक्टर कोवर हर्शित राजवीर जी तो उनके साथ हमारे डीटेले बात करने वा और अभी भी हम बात कर रहे हैं कि आज चांद और मंगल हमको इंपैक्ट डाल रहा है या राहू और केतु की कहानियों में घूम रहे हैं तो आज हम सब कुछ डीटेले पूछने वाले हैं कि क्या होता है हमारे कोवर साथ के साथ है तो कोवर साथ नमस्कार और वेलकम तो इंटोड़क्शन सायर आपको थोड़ा अच्छा लगा हूँ बहुत अच्छा क्योंकि आपकी बातों से पता चला है कि कहीं न कहीं कवित्व या कवी का एक हैद है आपके बीतर बिलकुल और आप निश्ची तोर पे चुकि मैं एक एक एस्टोलोजर हूँ तो एक एस् चारों से उसके हावभाव से उसके तरीके से उसके फेस इंप्रेशन से भी उसकी ग्रेश्टिति को पड़ सकता है तो निश्ची तोर पे आप अपनी कुंडली में देखिएगा बुद्ध ग्रेह और चंदर्मा ग्रेह आपके बहुत अच्छी पोजिशन में है यह देख उसके हैदे में होता है तो व्यक्ति बहुत सरल भी होता है वो व्यक्ति कभी किसी का अहित नहीं कर सकता है उसका जो देश्टिकोन होता है वो बहुत ही हर व्यक्ति को लेके सरल देश्टिकोन होता है और उसका जीवन भी सरल होता है लेकिन कठिनाईयों से जूजता हुआ वो आगे बढ़ता है, ऐसा आपके जीवन में होगा, और यह मान के चलिए कि यही चीज है, ऐसी पराविद्या है, जो विक्ति के हर एक स्वभाव हो गया, वो विक्ति के चाहे कर्म हो गया, वो जो भी कर रहा है, उसको रीड करना ही, एक ऐस्टोलोजर का दाइत्व है, और केस्टोलोजर की जो अच्छी प्रितिभा है, वो तभी जागरत होगी, जब वो सामने वाले को सिर्फ बात चीत करके ही जान जाएगा, क्योंकि उसकी ग्रह स्थिति कैसी है, तो हम शुरुआत करते हैं बात, हम कुंडलियों पर, गरहों पर बाद में आएंगे, क्योंकि मे अच्छा पहले क्या मात्व है? मतलब, व frontier किस ने लिखे, कहा है वेड, क Mother है अप अदिये हैनि यह वेड, रिफ्रम वेड, पर जा कि शायद उन चाहर Спर जया के लिफ्रमिय। है, पर क्या वरीडिनल वेड ओवेलीबल हैं? आपने देखे हैं, कहां है ग्यान का सागर हैं, और वह ग्यान है जिसको हम कह सकते हैं विश्तत ग्यान, क्योंकि हमारे वेदों के छे अंग है, और आज हम और आप जिस पे बात कर रहे हैं, एस्टोलोजी वो जो है वेदों का छठा अंग है, पहला अंग जो है वो है सिक्षा, दूसरा निरुक्त है, तीसरा चंद है, अंग एस्टोलोजी है वो नेत्र के रूप में उसका अंग है, जैसे आप आपके सरीर में, तो जो आज हम और आप एस्टोलोजी पर बात करते हैं, वास्तों में जो जो जोतिस है, तो जोतिस के बारे में ये कहा गया है, कि जो है, जोतिस साम, सूर्यादी ग्रहनम बोधकम शास्त्रम, जो जोतिस है, वो सूर्यादी जितने ग्रहन नक्षत्र हैं, उनको जानने का शास्त्र है, हम और आपके विसे में तो ये बहुत ही मत्रब समय लिए उसके अश्मात्र है, जिसके माध्यम से हम आपकी अपनी स्थिति आपके भाग्य की या आपके पूर्वरतर जन्म की या आपके पूर्व जितने भी समय पे जो आपके कर्म हुए हैं वो चाहे आपका प्रारब्द हो गया वो संचित कर्म हो गया या आने वाले समय में कौन से क्रियामान करेंगे वो सब का जो एक पूरा डिटेलिंग वो हमारे जो रिशी मुनियों में है जो हमारे पूर्व के समय में जो विधाय मतलब रखी गई सामने जो वेदों में रची गई लिखी गई उसमें ये एक समझेली जे कुंडली के माध्यम से उस सारी चीजे निरूपित कर दी गई एक बारा भाहो का एक चित्र बनाया गया एक डाइग्राम बनाया गया और उसमें एक प्रथम भाव से लेके बारा भाव में वेक्ति के जन्म से लेके वेक्ति के पूर्ण होने की अवस्था, जिसको हम मुक्ति या म्रत्यू कहते हैं, वहां तक की चीजे उसमें समझ लिजे निरूपित कर दी गई, उसमें इन्वाल् प्रथम भाव जैसे वेक्ति का जन्म है, तो जन्म ही जो वेक्ति जन्म लेता है तो वो अपना एक औरा लेके वो अपने एक आभा एक छवी लेकर ही पैदा होता है, कि वो कैसा होगा, यह पहले से निरूपित है, कि उसका स्वभाव कैसा होगा, स्वरीर कैसे होगी, क्यों पहले से हैं, फिर दूसरा भाव जब आता है, तो वो धन भाव भी होता है, आपका कुल भाव भी होता है, इसी प्रकार तीसरा भाव आपका पराक्रम है, पराक्रम के साथ साथ आपके भ्रात हैं, चौथा भाव आपके जीवन में जो सबसे महत रखती हैं, वो आपकी माता है आपका सुक है. इसी प्रिकार पंचम भाव आपकी विध्या है आपकी बुद्धी है आपके जो संबंद होते हैं उसके बाद छठा भाव जो है वो आपके जीवन में आप किस प्राकार से लड़ सकते है। प्रतियोकता की भावना आपके अंदर है की नहीं है रोग, रिण, शत्रू है तो एक एक भाव के हजारों मतरब निकल सकते हैं अगर हम आज एस्ट्रोलोजी पे बात कर रहे हैं तो हम सिर्फ एक भाव को भी अगर पकड़ के बात करेंगे विश्तर तरीके से तो यह मान के चलिए कि दसीओं पॉडकास्ट कम पड़ जाएंगे एक भाव पे बात करने के लिए अगर यह मान के चलिए कि आपका जो प्रथम भाव है वो आपका सरीर है तो आपकी जो पत्मी है उसका पती भी है क्योंकि वो उससे सात्वा भाव है इसी प्रकार अगर हम चौथा भाव अगर अपनी माता को मान रहे हैं तो उसी प्रकार जो दस्वा भाव है अपने पिता को मान रहे हैं तो उससे सात्वा भाव आपकी माता का है तो एक ही भाव से कई सारे संदेश निकलते हैं और कई सारी चीजे एक भाव से निकल के आती है उसी प्राइब जैसे मैंने छे भाव तक आपको बताया, सात्मा भाव आपकी जीवन संगनी का भाव है, आपके लोगों से संबंध कैसे रहेंगे, कम्मुनिकेशन का भाव है, उसके बाद अस्टम भाव जो है, वो विक्ति के गूण रहस्चो का भाव है, विक्ति आयू का विक्ति की मिर्त्यू का भाव है, पराविद्याओ का भाव है, आप देखिएगा कि अगर अस्टम भाव में कोई आपका मजबूद ग्रह पाइठा है, तो विक्ति जो गूण विद्याएं हैं, जिसे तमाम जो बहुत एक्सपर्ट सर्जन होते हैं, उनका अस्टम भाव ब धर्म भाव भी कहते हैं, पिता भाव भी कहते हैं, दसम भाव आपका कर्म भाव है, आपका राज्य भाव है, इलेवन्थ हाउस जो है, आपका विस्ट फुल्फिल्मेंट का भाव है, आएक भाव है आपका, और उसी प्रकार जो अनतिम भाव है, वो आपका मोक्ष भाव ह और आपका व्याए भाव है तो इस प्रकार हर भाव कहीं न कहीं कोई संदेश देता है उसमें बैठने वाला ग्रह कोई संदेश देता है उसको हमें समझना उसको हमें जानना यही एस्टोलोजी तो जब आप कहते हैं कि यह हमारे भाव हो गए पांच जिनकों कुंडली बोलत प्रियुने कर्म करूं गर का मैं बॉरा करूं अच्छा करूं तो इन भावों में करमों का क्या इंपक्त है विए सारा इंपक्त है जिसने हम जब एस्ट्रोजी की बात करते हैं जो हमें कुणडिली प्राप्त होती है जैस आप ने पताया हुआ तो वो कुंड़िली जो है, हमें संचित कर्म, और प्रारब्द के आधार पर वो मिल गई, और वो मिली कैसे जब हमारा जन्म हुआ, कुंड़िली का जो स्केच तयार होता है, वो हमारे जन्म के समे जिन ग्रेहों की, जिन नक्षत्रों की जिस रासी पर, जो इस्थितियां थी उसके आधार पे हमारी कुंडिली बन के आती है तो वो हमारा प्रारब्द और संचित कर्मों का जो एक समझ लीजे result है वो हमारी कुंडिली है लेकिन उसमें छुपा है हमारा क्रिया मार कि हम आगे आने वाले समय में कौन सा ऐसा कर्म करेंगे जिससे हम अच्छी इस्थिति प्राप्त करेंगे या जग में नाम करेंगे या हम बदनाम होंगे या हम बहुत उच्छा कोई ऐसा काम करेंगे कोई ऐसे योगास का समनवे जब बनता है हमारी कुंडिली में तो हम एक सामानने परवार में हम जन्म लेके भी हम फर्स से लेके अर्स तक की दूरी तै करते हैं जमीन से लेके आसमान की दूरी तै करते हैं वो तब तै करते हैं जब हमारे वो सारे योगास हमारी कुंडिली में माजूद होते हैं वो कर्म हमारे पहले से तै हैं अब यह हमया निर्णे करना है कि हम जैसे आपको यहां से लेके, हम लोग डैली में बैठे हुए हैं, यहां से आपको लखनौ की दूरी तै करनी है, तो एक रास्ता आपका एक्सप्रेस वे का है, दूसरा रास्ता वाया पुराना हो सकता आपका, तो पहुचना तो आपको आद्यम से, तो वो रास्ता आपका सरल होगा, आपका, मतलब थोड़ा कम समय लगेगा, लेकिन रिस्की रहेगा वो, क्योंकि एक्सप्रेस वे है, आपको स्पीड से लेके हर एक चीज, कंट्रोल रखना होगा, सच चीजे करनी होगी, आप दूसरा रास्ता लेते हैं, तो महां गड़े होंगे, या कुछ होंगी, सड़क वैसी नहीं होगी, ठीक है, तो वो चीजें हैं जीवन में, आपको पहुचने का, तो मतलब एक जिस जीव का जन्म हुआ है, उसकी मुक्ती तो निश्चित तोर पे होनी है, अब मुक्ती होने तक के बीच का जो क्रम है, उसम हम मुक्ती की बात कर रहे हैं, तो कभी दाजी को ज्यानाश्री शाखा का सर्वसेष्ट कभी या सर्वसेष्ट साधक या संत कहते हैं, लोग, क्योंकि उन्होंने कहा कि ऐसे जतन से ओड़ी चदरिया, कि जस की तस धरदीनी चदरिया, उनका जन्म तो हुआ, लेकिन वो पा आप कर्मों में सननिप्त होंगे, तभी हमको बार बार इस जीवात्मा को जन में लेना पड़ेगा, जब आपने ऐसे जतन से ये चदरिया, ये सरीर रूपी चदरिया ओड़ी, कि आपने किसी का अहित नहीं किया, किसी से आपने लोब, लालच, कोई, इश्या, द्वेस, को जाने वाला, यही एक मूल, समझ लिजए, आप तक पहुचाने के लिए एक उद्देश कह लिजए, या मूल मंत्र कह लिजए, आप जो कह रहे हैं, वह बहुत अच्छा है, लेकिन थोछा इस पर मैं कॉंट्रिक्ट्री जाओंगा, आप और हम जिस जनरेशन से आते हैं, हम यंग होंगे, हम इन बातों को समझते हैं, क्योंकि मानते भी हैं, क्योंकि हमारे माता पिता ने उस समय वह बाते सिखाई हैं, पर जो आज की जनरेशन है, वह जो देखती है, उस पर विश्वास करते हैं, वह जो यूट्यूब पर देखती है, उनके सामने जो चीज अविल वह उन पर विश्वास करती है, माता पता पता आज कल वैसे ही बच्चे कम विश्वास करती है, एक एहम सवाल आता है जो वह रियल लाइफ में देखते हैं, ऐसे लोग जिनके कर्म अच्छे नहीं है, जो शायद घूस ले रहे हैं, बुरे काम कर रहे हैं, पर अपनी लाइफ में अपनी लाइफ में सारी लुक्षृ को पा रहे हैं यह चीभ वो बच्चे देखते हैं, आप तो खुदी कम पेर आनुन आते हैं, आप विश्य हैं हैं कि आतने प्रमिसिन का मैं और 집ाह विश्वास करता हैं, यह उक पैसा वहीं का वहीं रहता है, पैसा तो कोई मिलना है, यह इंप्रेशन बच्चों पर पढ़ता है, कहीं हो देखते हैं, तो यहां आके फिर ग्रह कुंडली सब कहां चली जाती है, कि भाई कर्म तो उनके जो थे वो हो रहे हैं, लेकिन दीवन तो जी लिया ना, अब अगले जनम में क्या होगा, वो तो अगले जनम देखेंगे, इस में आपके क्या विचार है, देखिए मैं सबसे पहले तो यहां उदाहर देना चाहता हूँ, आपको कलीकाल का, जो वरतमान में जो चल रहा है, यह कल्यूग है, और हम लोग धीरे-धीरे कलीकाल की तरफ बढ़ रह अब आप असत्य की तरफ जा रहे हैं, आपके जैसे ऐसे संस्कार हो रहे हैं, जैसे प्राचिन समय में आपने देखा होगा, माता पिता का इस्थान, गुरू का इस्थान सर्वो परी था, अब गुरू नाम की चीज नहीं रह गई है, आप जिससे ज्ञान भी अर्जित कर आप जिससे सिच्छा भी ले रहे हैं, उसके साथ भी आपका ऐसे संबन नहीं है कि आप इतना आदर इतना संमान उसके प्रति आइसी डिग्निटी बनाए हुए हैं उसकी कि वो चीजे आपको दर्शित हो, माता ने जन्म दिया, पिता ने समय लिजे जन्म से लेके संसकार स पूरे जीवन की दूरी उसी ने तैय की, लेकिन उसके प्रति भी वो आदर भावना नहीं है, लेकिन एस्ट्रोलोजी की जब हम बात करते हैं, तो आज आप 1890 की बात कर रहे हैं, आज 12 साल का से लेके 14 साल के बच्चे भी एस्ट्रोलोजी में की तरफ आकरशित हो रहे हैं और वो अपनी कुंडली 14 वर्ष से ही दिखाना प्रारम कर देते हैं, वो 16 वर्ष से रिलेशन को लेके चिंतित हो जाते हैं, वो पूछने लगते हैं कि हमारी कैसी क्या आवस्थाय चल ले हैं, कौन सी ऐसी दसा या कुछ चल लाए हैं, जो हम इतना ज्यादा मानसिक पीडि हैं, कल्यूग आपके मस्तिक्स पर ही प्रभाव करता है, विचारों पर ही प्रभाव करता है, और जो ब्रम्हांड ही है हमारा, ये ब्रम्हांड, ये जो मस्तिक्स ही हमारा ब्रम्हांड है, इसमें हर प्रकार के ग्रें हैं, हर प्रकार की गैलेक्सी हैं, तो ये सारी चीजे ये हमारे मस्तिष से ही होके गुजर रही हैं और जिनोंने संसकार की चादर ओड़ लिये ये संसकार का कवच पहन लिया है या धर्म और सनातन संसकती के जो रक्षा कवच पहन के बैठे हैं उनके उपर ये चीजे नहीं आ रही हैं दूसरा आपका क्वेश्चन ये भी था कि तमाम लोग स्कैम कर रहे हैं अच्छी लाइव जी रहे हैं आप कोई एक ऐसा वेक्ति नहीं दिखा सकते हैं जो खराब कर्मों से हो के गुजरा हो और उसका अंत अच्छा हुआ हो नहीं हो सकता है जितनी आर्टिफिशल चीजें हैं वो आर्टिफिशल ही हैं जितनी नैच पूजर सकता है एक धार्म का मतलब यह नहीं है कि हम पूजा कर रहे हम पाट कर रहे हैं यह दहर्म है धर्म दूसरी चीज है धर्म की व्याक्या दस लक्षणों पे होकर गुजरती है धर्ती छमा दमोस्तियम सौच मिंद्रिये निग्र है धिर विद्या सत्यम कुरोधो दसकम धर्म लक्षणम लोगों को माफ करना उनकी गलत बाते भूल जाना ये भी धर्म है स्वक्ष रहना सत्य का पालन करना आदर करना, सम्मान करना ये भी धर्म है ये वास्तों में धर्म के दचलक्षणे ये हमारे वेदों में बताया गया है हमारे वेदों में कोई कि ऐसी चीजें नहीं बताएगें है कि मतलब जो समझ लेजे कि अनचुरल हूँ सारी नेचुरल प्रकरतिक चीजें सारे जोड़ना संसकारों में अच्छे संसकार लाना और वही उसी का बेस बिभम हमारी देख लीजे, वहाँ पर आपको हर प्रकार के लोग मिलेंगे, बहुत से लोग नेचरल उतपात बेच भी रहें और बहुत से लोग नेचरल चीजे यूज भी कर रहें, लेकिन आजकल का जो चीजे हैं वो कलिकाल है, तो आर्टिफिशल चीजे जादा है, वो मैंगो की जो ज नेचरल मैंगो जो होता है, उसको बाक से बगिजे से दोड़के वो खाने में वो विस्वास नहीं है, लेकिन वो जो पी रहें, वो क्या है, वो क्रदू का रस है, वो शकर है, तो उसकी उसकी एक ब्रांडिंग हुई है, उन चीजों को मतलब सामने लाया गया, उसके ओपर इन्वेश्ट किया गया है, एक्टरस को दिया गया है पैसा, वो चीज़े अब हैदे में आ गई, अब चुकि कल्यूग भी चल ली, यह मती भरष्ट है, बाद में उसी का वो लीवर में प्राब्लम हो रही है, वो स्वास्त से संबंधित आ रही है, और वो जो नेचरल आठारा पुरानों को लेके चलेंगे, तब हम निश्चित तोर पे जीवन को बहुत सरल और एक ऐसा जीवन बनाएंगे, जो आदर्स जीवन होगा, जैसा कि हमारे समली जे जो अठारा पुरान है, उसमें कहा गया है, अश्टा दस पुरान, बलब जो अठारा पुरान है, तो उसमें यही कहा गया, अश्टा दस पुराने सु, व्यासस स्वचन दोयम, परोकार आये, पुन्याये, पापाये परपीड्नम, जो परोकार है, जो पुन्य है, वही आपको जो कहते हैं, पुन्य है, वही परोकार है, तो यह हमारे अश्टा दस अठारा पुरानों में द आज का जो ग्यान की सरणी हैं वो भी अलग है चुकि हम प्राचीन विधाओं से विद्याओं से संस्कारों से हम दूर हो गए तो हम वो चीजे जाननी पा रहे हैं एक बहुत बड़ा सवाल जँडि मेरी बच्चे हैं, सारी चेव ग् 늘ना सभ्सित्याओं किसे सवारों से बेनी बच्चेशन के वेदों के कि बात करते हैं कुणलि नुदलि क Lornaarगले का शिर्व कुणलि मैंने अकठाषा से बच्चेशन. कि सर अम्रिका में तो लोगों की कुणडली ने रोती वहां तो कोई वेदपुराण ने रोती है वहां तो सनातनी नहीं होता पर यह हंदूस्तान से जादा उपर हे वहां की एकनोमी जादा अच्छी है वहां के लोग जादा लकशीरियस छाइफ जी रहे हैं वहां का environment ज्यादा अच्छा है ऐसा क्यों लेकिए जैसे कि आपने कहा कि एक संस्कति और दूसरे संस्कति से यहां तुलेना की गई या एक राष्ट और दूसरे राष्ट से तुलना की गई मैं पहले एक ची बोल तू मतलब में यह सवाल पूछना इसलिए जरूर यह शायद कोरियन वेब सीरीज भी देखते हैं और नेटफ्लिक्स पर और भी सीरीज देखते हैं यूएस की अब अधर कंट्रीज तो उनके दिमाब को हमेशा ही बात आती है कि इंडिया में तो आज भी हम मारूती और टाटी चला रहे हैं वहां पर तो पॉश और मर्सीडिस के लाव करें या हम किसी संसकती संसकती की तुलना करें तो उसमें हमें देखना पड़ेगा कि किस की संसकती प्राचीन है और किस की संसकती की जड़ें जो हैं वो गहरी हैं या किस की संसकती के जो रिजर्ट हैं वो ज्यादा बहतर हैं आज भी बहुत मतलब पाच्चात संसकती आए तमाम हमारे राष्ट के में आकरमार कारी आए तमाम ऐसे लोग समझे लिजे हमारे राष्ट से जुड़े यह हमारे राष्ट को कहें ही मतलब समझे लिजे सैचिक तौर पर बहुत हानी पहुचाए गई फिर भी आज हमारे राष्ट का कोई भी नागरिक कहीं खड़ा हो जात तो लगजरी को मतलब क्या है वास्तों में जीवन का एक बहुत समें से आप सुन रहे होंगे, सादा जीवन उच्च विचार होय। महत है विचारों का। महत जीवन में आप केते नहीं कि जो कमFhatable ड्रेस है जो प्रादान करती है, हुआ यह नहीं है वो ड्रस से लें, चाहे वो हम अपने फूड से लें, हर एक चीज जो सरल है, वो शू है और वो कभी मिटने वाला नहीं है यह संसकतियां बदल नहीं है अभी देखिए वहां के जो प्रेसिडंट जो है, कैंडिडेट है वहां पे उनके उपर हमला हुआ ट्रम्प के उपर यहां से जो लोग अपने माता पिता को लेके जाते हैं, यूएस बगएरा में रह रहे हैं यह वहां की संसकति से जो समझ लिजे चल रहे हैं वहां क्या संयुक परवार या माता पिता की, जो है सम्मान को लेके इस पर कोई बात नहीं करेंगे सिर्फ वहां की गाड़ियों पर आप बात करेंगे मैं अच्छी इसी बात पर आ रहा था मतलब मैं जब जवाब देता हूँ तो मैं ही देता हूँ आप जब लग्जिरी इसको कंपेर करते हो तो आप सनातन को हैने अंपेर नहीं करें छियर को एकनॉमी को आप बात करते ऑधी को वेदों को पुराने को और उनकी से लिए चैह तब आप बात कर जाए को भले आप दूर रह रहा हूँ आप對लीforme अफ ईस सा ना हने टू पार दूरून को फॉन लगा के पूचों का भीलकी मैं 0 साल में एक बार इस्टर आता है क्रिसमस आता है तब फेमली आती है साथ में खाना खाती है थैंक्स गिविंग होता है और चल लेते हैं तो यह इंपॉर्टेंट है यह मतलब बहुत अच्छी बात है कि देखिए आपको भी इस चीज का क्योंकि आप भारतिय संस्कृति से बिल कर रहे हो तो आपको पता दिया में हिंदू मुस्लिम सीक इसाई यह घर्म नहीं मानता हूं मेरा मानना तो मैने धर्म की परभाश आपको दे दिये मैं के तो संस्कृतिय से कोई भी बिलॉग करता हो लेकिन वास्तव वास्तविक्ता यह है है कि हमारे जो नागरिक है हमारा जो सनातन है वो शाश्वत है, वहाँ पे धर्म है, वहाँ त्याग है, वहाँ तपस्या है, वहाँ कर्तव बोध है, आज भी है, कली काल पे हम इतनी दूरी ते करके आ गए हमने रामार देखी, हमने महाभारत देखी, हमने सत्युग देखा, त्रेता देखा, द्वापर देख कि अप्रफिक तोर पे जो आकरमरकारी वगएरा उन्होंने हमारे शिच्छा संस्थानों के इतनी ज्यादा च्छती पहुंचाई उसके बाद भी आज हम कुलीन है आज हम लोगों में पूजे जा रहा है आज हमारी बड़ाई हो रही हमारी संस्कृती की बड़ाई हो रही है तो यह महत्व दर्शा रहा है और सबसे बड़ी बात ना जो हम कहते हैं कि अगर हम इसको साइंस जो जो हमारे प्रत्वी की उम्र है और हमारे जो युगों का जो अनुपात है सत्यों कल्यों शिरुवात करते हैं उन सारे गर्म युगों को जोड़ा जाए तो वह उसकी जो एज है हमारे अर्थ की इस से मैच करते हैं बाकी अब सारे धर्मों की संस्किति देख लो वह सब आपकी शुरुआत होते हैं बीसी और एडी जो बनाया गया है कि आफ्टर डैथ लेकिन सनातन एक ऐसा धर्म है जिसकी अगर आप सारे युगों का योग किया जाए तो वह प्रत्वी की उम्र के बराबर होता है बस फर्क यहां है कि इतने पुराना जो आपका त्रेता योग है या आपका सत्योग का जो समय है उस समय के प्रमाण बहुत अच्छे से राव जो इंडियन्स हैं जो हम मानते हैं महाभारत को तब प्रमाण अवेलिबल है रहां पर हमारे रिशी मुनी जाब वेद पुरान लिखा करते थे या हम शिप पुरान पढ़ते हैं उन सब में जो बातें कही गई हैं मतलब वह सब हुआ था जिए उन सब प्रमाण नहीं है और जो आज की जनरेशन है वो माइथलोजी को हमारी माइथलोजी को भी माइथलोजी मानती है वो ग्रीक माइथलोजी को भी माइथलोजी मानती है और जो मार्वल डीसी वाले जो आजकल थावार और यह सारे बच्चों की कॉमिक्स की जो उनने कैरेक्टर बना दी है वो भी मा हम जब भी इतिहास की बात करें या मेथलोजी की बात करें हमें ये देखना पड़ेगा कि जो इतिहास के बारे में वार्डन कर रहा है या जो मेथलोजी कॉंसेप्ट की जो एडवाईज दे रहा है या मतलब वो उसका समय ये ब्रीफिंग कर रहा है क्या वास्तों में उसने कोई शोध किया है क्या मतलब वो उसके मूल तक पहुँचा है आप हमारी सनातन संसकती हमारे वेदो या हमारे रामार कालीन दृश्यों की या जो हमारे महाभारत कालीन जो संसकार जो संसकती जो मतलब जितनी भी चीज़ें है जब आप उनकी बात करेंगे तो वो चीजे रियलिस्टिक हैं क्योंकि जो संसकार है वो ही मनलब दर्शा देते हैं कि विक्ति भूत काल में कैसा रहा होगा वर्तमान में चीजे कैसी हो रही हैं अब आप जैसे हमारी सनातन संसकती के बगार जो भी संसकती की आप बात कर रहा हैं अब यह निच्ची जान लेजे जो सनातन है वो स्रेष्ट है वो सत्य है और वो शाष्वत है अन जगे आप पाखंडों से भरी उनके जो भी मतलब धार्मिक इस्थान मैं नहीं कहूंगा या सबने दीच़ाे है जैसा खरोफ्सा कमें शबता हैं कि बंदीर महारे जुब्लंच का बड़ारा चान आपको एक छोटा संसकती एप कर बता हैं कि जैसे कोई चीज जब समलीजे विबरंस हो गये जब कोई सब्यतार के कारण नहीं भी आई तक रही हैं आज हमारे राम आज जब आप मेथलोजी की बात कर रहे हैं, आप जब हिस्ट्री की बात कर रहे हैं, हिस्ट्री के मैं एक छोटा सा बिंदू आपको बता रहा हूं कि जैसे कोई चीज जब समझ लिजिए विभरंस हो गई है, जब कोई सब्यता किसी का मलब कालकंड के कारण या किसी करत के का नहीं था, उसके अवशेश थें, लेकिन वो जगरत नहीं था, अब आपके पूरवजों का जहां पर आपके पूरवज रहते होंगे, किसी आप पंजाब में, बिहार में, बंगाल में या डैली में, आपकी तीन मंजिली या दो मंजिल बिलिंग होगी, बहुत बड़ा घर होगा, जहां लकडी के नकाशी किये हुए खंबे होंगे, आने वाली जो दूसरी पीड़ी होगी, अगर आप उससे कहेंगे, कि यहां पे मेरे पूरवजों का बहुत बड़ा मकान था, और डैली जैसे सहर में, मतलब समली जे प्रिदेश में, हमारे पास समली जे एक बीग यहां पे लकडी के बड़े-बड़े खंबे लगेते हैं, वो भी उस बात को कल्पना ही मानेंगे, वो मनलब वास्तवित्ता नहीं मानेंगे, क्योंकि वो उनको दर्शित नहीं हो रहा है, वो हमारे रामार कालीन जो कर्म है, वो राम का दर्शन, वो राम का चरित नहीं दर आराम अपना राजपाट सब्तियाक के चौदा वर्स के लिए बन गये थे, चौदा वर्स के लिए, चार दिन के लिए नहीं जाएगा कोई, एसी एर कंडिशन की जो एक अटमोस्फिर है, उसको छोड़ के, चार दिन अगर धूप में रहने, आप कह देंगे, आप कह देंगे कि माता का इलाज यहां से हो जाएगा, सगी माता का, ऐसा नहीं है, उस राम के गुण को भी आत्मसाथ करने वाले उनके दर्सन को भी आत्मसाथ करने वाले लोग हैं, लेकिन जो नहीं मान रहा है वो नहीं जाएगा, जिन्होंने राम का दर्शन नहीं देखा वो नहीं जा ने कहा कि उनकी संस्कति के बारे में उनको लेकर बात जो बताई वहां प्रेम नहीं है सिर्फ आकर्शन है आकर्शन कुछ समय का होता है हमारे यहां शाश्वत प्रेम की हमारे यहां शाश्वत धर्म की हर जगह परिभासा है युगो युगो में बताया गया है कि धर्म क्या ह प्रेम क्या है सनातन क्या है यह बताया गया है तो इसलिए हम तो मैं मान के चलता हूँ कि आज जो हमारा आपका विचार लोगों तक पहुच रहा है तो मैं यही चाहता हूँ कि उसमें थोड़ा समय जी के देखिये वो जीवन अमूले हो जाएगा वो जीवन अमिठ हो जाएगा और जब आप उस रह पे चलेंगे तो यह निश्चित जान लिजे कि आप संतुष्ट जीवन जीएंगे एक निर्भय जीवन जीएंगे भय आपके हैदे से समाप्त हो जाएगा जब आप धर्म को धारन कर लेंगे जब आप ऐसे दर्शन देख लेंगे जो चाहे वो हमारे महाभारत कालीन हो रामायन कालीन हो या हमारे पूर्व कुछ समय के तो यह चीजे हैं और वो चीजे हमको पराप हमारे वेदों से हुई है हमारे संस्कति से हुई है और हमारे चाहे मतलब जो भी चीजें है वो हमको एक कुलीन विवस्था देती है और इसी के बेस पे हमारी एस्टोलॉजी खड़ी है सबस्वरी दिक्कत यह है कि लोगों ने पढ़ना छोड़ दिया मैं भी कुछ दिन पहले रमाइन पढ़ रहा था पर अगर आप इसको पढ़ने जाओ तो उसके अंदर इतना कुछ है जो आपको बताता है कि कितने जन्मों पहले से राम और रावन का युद्ध तैथा कि रावन ने कुबेर पर हमला करके कि अगर लोगों को नहीं पता कि सबस्क्राइब कर देखेना कि यह यह शोने की लंका बनाइस जीति दिए लोग यह नहीं जानते कि को वेर कॉन है को वेर पार्वती जी के भाई लगते हैं इतना कुछ है हमारी संस्किति में जो आप पढ़ते हो तो आपको पता जलता है कि यह सब भी था पर लोगों को पता नहीं यह लोग यह नहीं जानते रोग कहते रावन तो बहुत बुरादमी था राक्षास था पर रावन और रावन का जो भाई कुम्ब करन वो अपने पूर जनम में शंकर इन जनम की जब कहानी पड़ो था को पचलता है कि अशली सनातन है क्या मैं ऐसा नहीं है कि जो आपने कुछ भी लिख दिया कि राम रावन का युद्ध हो रहा है तो ऐसा ही हो गया उसके पीछे बहुत कुछ कहानी है जो जुड़ जुड़ के उन जो कर्मों की वाज़ मैं जुड़ के रूप में सामने आया है ताकि आने वाली जनरेशन को एक सीख दे सके इसी चीजों को शायद मुझे असा दखता है कि जो हमारे वेस्टन काल्चर है उन्होंने सोचा कि यार यह जो कहानी बनाई गई है या जो कहानी सुनाई जाती इसलिए सुनाई जाती है कि आने वाली जनरेशन को कोई अच्छी बाते मताई जाए ताकि अच्छी कोई सीख दे सके इसलिए कहानी बना दी कि इसलिए उन्होंने जो वर्ड दे दिया वह एक माइथलोजी वर्ड देती है पर हम जो कि इसको ज्यादा डीटेल में जानते हैं आपने पूरवा जो सुनत आने जाता हूं तो बात होती है योग की कि कुंडली में योग है अच्छा योग है बुरा योग है यह योग है क्या पहले आप महीं होता ही है सबसे पहले मैं जोतिस से समध्धिप आपसे मतलब मैं इस वारता से सुलवात करता हूं वास्तों में जोतिस सब्द का जो पहला अक्षर कहलेंगे या जिससे सुरुवात होती है वो जोति से होती है जोति आप जानते हैं जोतिकार्थ क्या होता तो वो जोति जो हमारे जीवन का समूल अंदकार या एहंकार का नास कर दे वो जोतिस है और जोतिस के में जो मतलब जब हम योगों की बात करेंगे तो योग वो हैं जो हमारे संचित कर्म या हमारा जो प्रारब्द था उसमें जो हमारी एक बेस्ट कंडिशन हो लब ने बहुत अच्छा कोई संचित कर्म लेकर हम बैठ गए हमारे पास अच्छा बैंक बैलेंस जो ट्रांसफर हुआ है इस जन्म के लिए वो हमारे योगास है और वो योग ही हमको एक बहतर जीवन एक बहतर व्यक्तित्व एक बहतर परिवेश और या कभी कोई ऐसी केलमिटीज कोई विपता है कोई समस्चा है कोई संकट हमारे जीवन में आता है तो उसका हम उपयोग करेंगे जैसे व्यक्ति को मानिए कोई एक अच्छा योग मिला हुआ है तो उस योग के सहारे जैसे कोई दंडी है कोई दंड है तो उसके सहारे अगर तो उस मतलब उसके माध्यम से वह उस रास्ते को पार करता चला जाएगा बस तो में यह योग है उन योगों से कुंड़िय निखर जाती है व्यक्तित निखर जाता है और व्यक्ति अपनी समाज में अपने मतलब समलिजे परवार या अपने देश संपून देश कह सकते हैं उ उसमें विक्ति अमिट छाप छोड़ देता है यह योगास है और यह तमाम प्रकार के होते हैं आप यह मान के चलिए मेरी रिसर्स टीम ने मुझे दिये हैं बहुत सारे योगों के नाम तो मैं चाहूंगा आप मुझे एगए करके विल्कुल आप कुछी मैं सभी के बारें बत मतलब राज योग की संग्या दी गई है यो पंच महापुरुष योग है वो पांच ग्रहों से अलग अलग प्रकार से बनता है एक मैं सबसे अगर पहले मतलब किसी ग्रह की बात करूं तो ब्रिस्पति देव जब भी आपकी जो जन्मिलगन कुंडली होती है उसके जो मैं की राजी वो चराजी जो है उनकी करक है और स्वेम राजी जो है वो उनकी मीन और धनु है जब इन चारो भाओं में वह जाकर विराजमान हो जाते हैं तो वो हंस नामक पंच महापुरुष योग بना देते हैं ये पंच महापुरुष मेंसे एक योग है, हंस नामक पंच महापुरुष योग, तो ऐसा विक्ति अद्भुत ग्यानी होता है, स्वाभी मानी होता है, और ये मान के चलिए कि गुरुओं की, जो भी मतलब ग्यान देने वाले हैं, वो चाहे आपके बॉस हो सकते हैं, आप जि उत्राद की ओल ले जाने वाले हैं, उनसे उनको सम्मान भी मिलता है, उसी के माध्यम से विक्ति ख्याती भी पराप्त करता है, कोई विक्ति आपने देखा होगा कि नहीं बहुत अच्छे परवार से हैं, नहीं बहुत अच्छा मतलब दिखने में, जो बहरी कहते नहीं कि बहुत सुंदर दिख रहे हैं, उसका ग्यान अद्भुत होता है, जब किसी हंश नामक पंच महापुरुष योग में व्यक्ति का जन्म होगा तो एक राज योग है, इस योग को एक दंड मतलब समझ लिए उसको मिला हुआ हुआ है, वो दंड मतलब वो दंड नहीं बात कर सरल और यह मान के चलिए अद्भुत बना देता है, उसके मादम से वो ख्याती भी प्राप्त करता है, वैसे दूसरा योग है शच नामक पंच महापुरुष योग है, वो शनी के दौरा निर्मित होता है, जब भी शनी देव आपकी जन्मलग नकुंडली में प्रथम, आजमान हो जाते हैं, तब शच नामक पंच महापुरुष योग की उत्पत्ति होती है, यह भी एक राज्योग है, ऐसा व्यक्ति कर्म योगी की भाती होगा, वो ज्यादा भाग्य पे या चीजों पर भरोसा नहीं करेगा, अब आप कहेंगे अस्टोलोजी मतलब भाग्य, नहीं, वो एस्टोलोजी का मतलब वो जो चीजे जोतिसी है, गणना के आधार पर आपको मिली हुई है, वो मिल गया, अध्भुत कर्म उसको मिल गया, वो अर्जुन की भाती होगा, वो अपने कर्मों पे विश्वास करेगा, कोई भी विपदा आए, समस्या आए, संकाटा है, नहीं लेना देना, उसको अपने कर्म करने हैं और उस कर्म के माध्यम से उसको फर्स से अर्ज तक पहुचना है, और उसी के माध्यम से वो समाज में सुक, सुवधा, धन, पद, पतिष्ठा, सम्मान, आदी प्राप्त करता है, ये शच नामक पंच महापुरुष योग क बनता है, जब मंगल आपकी जन्म लगने कुंडली के चारो केंदर भाव, अर्थात लगन, चतूर्त, सप्तम और दसम में जाकर विराजमान होंगे, अपने उच में, अर्थात मकर राशी पर, ये अपनी स्वराशी, मेश और व्रश्चिक, तब ये रूचक नामक पंच मह पुरुष योग उनकी कुंडली में होगा, आप देखेंगे, उनका जो उत्सा होता है, साहस होता है, वो किसी भी वेक्ति से अधिक होता है, अब आप एक नॉर्मल कुंडली के वेक्ति को ले लीजे, और कोई योग उसमें पढ़ा हो, उसको रहने दीजे, आप एक रूच तमाम जो सेना में जाने वाले जातक हैं, वो रूचक नामक पंच महा पुरुष योग लेके बैठा है, आप चेक कर लिजेगा, यह हमारी एस्टोलोजी जिसे हमारे आपके दौरा बनाया हुआ विज्ञान जब यह प्रमार की बात कता है, प्रमार देता है, तो हमारी एस् 有क्या पुर्ट करना और जो आपके रिज्ट कोबाइक टाइकाग बनाया है, और यह हमारे जो ने टो परम बनाया है, वो तो परम बनाया है, वह था जाता है। ही आन के बारे में सीखें जी जी उसका ग्यान प्राफ्त चाहें हमारी उड़्ध यही है जी उड्य ही अपनी चवह भादच महापूरुषय वह भद्र हम पॉह हिए फेख नहीं भाओ में उच्छ के होके विराजमान होंगे यह अपनी राशी पे होंगे अब बुद्ध ढेव अपनी ही राशी पे उच्छ के हो जाते हैं तो यह तो मिधhin राशी मैं समझाने के बिज़ोंको फ्र जो हमारे ग्रह हैं उनकी खुद की भी एक राशी होती है और जब वो किसी स्थान पर बैठते हैं और वो स्थान भी अगर उन्हीं का स्थान है और उन्हीं की राशी है तो उच्छ हो जाते हैं मतलब हर अपनी ही राशी पर उच्छ का नहीं होता है जैसे अप्सूर है वो मंगल की राशी पर उच्छ का होगा शनि है हुश्ट राइज ही वह शुक्र की राशी पर उच्छ खहाँ होगा देव ग्रु बुर्श पत्य चन्दमा की राशी पर उच्छ खहुंगे तो ऐसी सब को अपनी चीजें है हम जैसे भद्र नामक पंच महापुर्श योग बात कर रहा है तो बाध्र नामक पंच महापुर्श योग में बुद्ध गरह अपनी राशी पे हो मिधुन राशी पर या अपनी दूसरी राशी पर बुद्ध खलिए कैसे गरहें जो अपनी दूसरी राशी पर जाकर अच्छ चार भावो में लगन, चतूर्त, सप्टम और दसम भाव अब ये मैं बताय भी दे रहा हूं, निश्चित तोर पर आप यहां पॉड़कास्ट कर रहे हैं, आप समालीजे, साहित से जुड़े हुए हैं, आप एक कभी भी हैं, और आपने कई सारी पुष्टके में जैसे आपने बताय लिखी हुई हैं, आपके बुद्ध या तो हम लोगों की सारी चर्चाय हो रही है, तो भद्ध नामक पंच महापुरुष्य योग ऐसे ही बनता है, जब बुद्ध उच्चके हो या स्वराशी पे हो केंद्र भाव में, लगने चतुरत और सप्तम या दसम, तो ऐसा विक्ति वानी का विजयता होता है, बहुत से जो उनको एक अद्भुद ग्यान और वाणी का अधिकारी बना रहा है, तो एक भद्ध नामक पंच महापुरुष्य योग में जन्मा विक्ति वाणी का अच्छा अधिकारी होगा, वाणी का विजयता होगा, अपने वाणी के माध्यम से, साहित्य के माध्यम से, अपने ल कह लिजे या सभी मतलब अपनी अपनी जगें श्रेष्ट हैं वो है मालव्य नामक पंच महापुरुश्योग जिसकी आज जो आप एज बता रहे हैं इसमें सबको जवरत है आज के समय कि आज के दौर पे वो शुक्र से बनता है शुक्र जब अपनी जन्मलगन कुंडली में स शुरासी वरश और तुला और उच्छ रासी मीन में जाकर केंद्र भाव में लगन चतुर्थ सब्तम और दसम में जाकर विराजमान होते हैं तब मालव्य नामक पंच महापुरुश्योग बनता है इस महापुरुश इस योग में जन्मा जातक पहले अंदर पहली बात तो अपने ये मांद के चलिए कि शुक्र के जितने भी तत्व हैं उसके कारण वो अपनी सारी इच्छाओं की पूर्ती कर लेगा और वो वेक्ति महत्तकांच्छी अवस्योग हो गया इन योगों से ये चीजे मिल रही हैं ये पंच महापुरुश योग में ये पांच महापु आपकी जो लगनी आपकी जो अपकी जो घ्रधम भाव में जो राशी होती है वही लगनी तो जो लगनी आपकी उस लगन का जो योगकारक ग्रह होता है वो या तो उच्च का हो या तो स्वारासी में हो उच्च का मतलब क्या होता है उच्च का मतलब वो एक फैवरेट पोजिशन फैवरेट पोजिशन का उच्च कहते है अब जैसे चंद्रमा जो है वो शुक्र भाई चंद्रमा भी एक सम मौज में हूँ यहां पर फुल मतलब समली इंजॉयमेंट में या फुल सैटिस्फाई होता है तो वहां पर एक साथ आ रहे हैं कि जो है वहां पर वह उच्छ का हो गया वैसी जिसे शुक्र है तो शुक्र भी चुकी राक्छसों के गुरू है शुक्राचार वह देवताओं के गुरू के राशी पर जाके उच्छ के हो जाते हैं वैसे सूर है राजा है अब राजा जो है कहां पर कमफर्ट में होगा वह अपने सेनापती के साथ मतलब मंगल के साथ उच्सा जिसके पास है जिसके पात अद्बुत साहस है राजा को क्या चाहिए राजा के बगल में जो बैठा हो तो वो सासी हो, वीर हो, तो मंगल को इसकी संगया दे गई है, तो वो मंगल की प्रथम राशी मेस राशी पे जाके सूर उच के हो जाते हैं, ये वास्तों में उच और नीच होने का कारण है, वैसी नीच होने के भी कारण है अपने अपने, कि जैसे ब्रिस्पत है, और जो किअल दब से उप्वाद्ध है डिया तो जब भी ब्रिस्पत है, उनको हम ब्रिस्पति देऊ, अठाल से लेना देना अक्वा पर हो पते घाल साफ टम पाप जाते साथ मेशन चाहरा से लगते तो जब भी लिए अध्यी echo सो कुछ जो हमारे जो सुपर साइन्टिस्ट थे वो हमें देखे गाए तो मतलब हमारे जो वेदों में जो रिशी मुनियों ने जो इतनी बड़ी calculations करी हैं एक mathematics है जो हम इसको जोतिश विद्या कहते हैं इसी कड़ी में हम आगे बढ़ते हैं अगर तो एक आपका आता है गज केसरी योग वसे इसका नाम मैंने कम सुनाई पर यह क्या है मतलब यह बहुत मतलब यह उत्तम योग है यह उत्तम योग और राज योग मतलब यह बहुत आदमी को एक अच्छी प्रतिभा एक अच्छी मतलब आवरा दे देता है जब भी मतलब समलीजी आपकी जो जन्वलगन कुंडली के बारा भाव होते हैं उसमें जब कोई केंद या त्रिकोन भाव में कोई योग निरमित होता है तो वह बहुत अच्छी रिजर देत देता है या मतलब चतूर्थ लगन सब्तम या लगन या दसम मैं गुरू से चन्रमा कि बाठे हो कहीं तो इसमा चैन्रम हो जब भी कहीं गुरू चंदमा साथ साथ बैठेंगे गच केसरी बन जाएगा लेकिन वो थोड़े से कम रिजर्ट देगा कम स्ट्रॉंग होगा यह चीज होती है अब ऐसा योग मतलब गच केसरी के बारे में अगर मैं थोड़ा साथ को कहते हैं और दूसरा सेर सिंग को कहेंग अब दोनों का मेल हो जाए कि पास साहस है बुद्धी है भाई सेर को जंगल का राजा किसलिए कहते हैं अपनी यूनिक टेकनीक या साहस के बल पे और हाथी के पास ताकत है तो ऐसा व्यक्ति जो होता है वो जिस भाव में गच केसरी निर्मित होगा उसके माध्यम से ख्यात रही है तब उनके बहुत लोगों के आप देखेंगे कान भी बहुत मतलब गज कर्ण हो जाते हैं मस्तक बड़ा हो जाता है यह भी चीजे अब सोचिए योग के माध्यम से शरीर की बनावट यह प्रमान है और यह विज्ञान नहीं है यह महाविज्ञान है यह कर्म धिपा कर्माधी पती राजयों कहते हैं जो आपको जन्मलगन कुंडली है उसमें जो धर्म का भाव है नाइन्था हूस वो आपका उसमें जो उस भाव का जो स्वामी होता है वो आप नहीं है और टैंप ऐस जो आपका का ःजशेद या कर्म का जो स्वामी है वो कर्माधिपती मतलब करम का अधिपती तो जब भी कर्माधिपती धर्माधिपती जो स्वामी है वो जाके किसी बहों में यूती बनाएगा या इन ही दोनों बहों में यूती बनाता है तब भी राजयोग निर्मित होता है और चतुर सागर योग की अपनी अ जारो तरफ पूरा असमली जी है, भारत छोड़िये, वैस्विक इस तर पे कोई ऐसा नहीं है, अम्बानी जी के जो मुकेश अम्बानी उनका एक और बेटा है, एक और बहु है, ऐसा नहीं, उसको भी लोग जानते हैं, लेकिन आप रादिका मर्चंड को ही लोग जादा क्यो में जब शुब ग्रह या कोई ग्रह जो होते हैं, वो विराजमान होते हैं, नो ग्रह में से, चार ग्रह विराजमान हो जाएं, तो चतु सागरी होगा, बतब चारो प्रकार से उसको ख्याती प्राप्त होती है, धनी भी होगा, बुद्धिमान भी होगा, आकर्षित भी अपना उन्होंने नारा भी दिया कि अपना स्वैम कार अपने हाथ करना चाहिए घ्यानी भी थे और धन उनके चारो तरफ था जिससे कह देते हैं समझ लिजे जो प्रथम प्रदान मंतरी हो या जिस मतलब समझ लिजे गौवर्नमेंट के द्वारा भारत टाइम समझ लिजे कह सकते हैं गुलामी अवस्था मुझे कहते हैं अच्छा नहीं लगता है लेकिन वो अवस्था में था तब भी वो भी उस दोर के भी लोग उनकी बात मानते थे तो यह ओज था यह तेज था यह योग परदान करते हैं फिर महाभाग योग क्या होता है महाभाग योग आपकी परकार से बनता है जैसे कि यह इस्त्री जातक की कुंडली में अलग होगा और पुरु जातक की कुंडली में जो लगन होती है लगन का स्वामी जो है जैसे लगन आपकी एक है तीन है पांच है साथ है नौ है ठीक है तो यह हो गई विशम लगन तो विशम लगन होनी चाहिए और सूर और चन्मा विसम रासी पे बैठे होने चाहिए, मतलब विराजमान होने चाहिए, वो इन ही मतलब विसम रासी पे विराजमान हो, प्लेस उसका जन्म दिवा हो, मतलब दिवस में जन्म होना चाहिए, तब पुरुस जन्म लगन कुंडली जो होती है, वो महाभागयो क कुंडली होती है। उसकी जम्न लगन कुंडली में महा भागयों के निर्मित होता है। इसी के विपरित इस्त्री जातक की कुंडली में यह अलग प्रकार से निर्मित होता है। जब भी किसी इस्त्री जातक की कुंडली में सम्राशी, सम्राशी की लगन हो। संख corpse नम लोगों मतलब निम्मरोलज जो हम लोगों संखीय है, निमरोलरजी जो जो 04, 02 ढम ईंध 10 देन 시 हम लोगों की जो है विसमराशिया हो गए तो यह जो मालब समराशिया हो गए तो यह जो समराशी में लगनो हो समराशी की लगनो हो समराशी में चन्दमा और सूर विराजमान हो और उसका जन्व रात्री में हो तो इस तरह जातक की जन्व लगने कुछ लिए में महाभाग यो तो यह सारी चीजय हैं यह सारे योगास हैं हमारे अस्टम्लक्षमी योग ये जो आपकी नौ गुरोहों में जो च्हायागरे कहँ की या राहूभ्य मतलब यह जानते हैं ल्यक्षम簡 तव करो है कि राहु जो है सिस्थ हाउस में होना चाहिए और केंदर बहुन मतलब 4th, 7th, 10th और 1st ये चारो केंद्र भाहों में कहीं पर भी ब्रस्पति विराजमान हो और राहू आपके 6th हाउस में हो तो उस व्यक्ति की कुनली में 8 लक्षमी योग बनेगा ही बनेगा और वो यक्ति जब भी राहू की महादसा अंतर दसा से गुजरेगा तो वो वहाँ पर राहू कार करते हैं आठ प्रकार से लक्षमी आपको परदान करेंगे महा मतलब धनाड भी होता है ऐसा व्यक्ति जो समुदर मंतन था उसी में से लक्षमी जी 14 रतनों में से एक रतन का भी लक्षमी जी कहा जाती है कही जाती है तो यह मांद के चलिए जो यह अश्ट लक्षमी योग ही यह उसी माध्यम से बनता है जब राहू छठे भाव में और देव गुरु ब्रिस्पति आपके केंदर भाव में जो धन देने के हैं मतलब जो धन के दायक है धन से वो कमफर्ट नहीं रहते हैं मगर वो इंदेन हैं मोग जन क दो देने हो जाते हैं तो यह अश्टलक्षमी योग बन जाता है और एक और आपका यो ओना होता है सुनुवा अंध्भा दुरुध्धरा हो जाता तो जाके आपका दुरुधरा बनेगा. दुरु धरा, दोनो धराओं पे दोनो धरा, हाँ ठीक है, हाँ, और आपका जब सुन्फा और अन्फा जब चंदमा दौादस होगा और जब दुतिय होगा तो सुन्फा और अन्फा बनेगा अच्छा, ये मतलब तीन योग, पैसे तो चंदमा बहुत सारे योग और जो है समली ये दोस्ट चंदमा के दौरा निर्मित होते है बहुत सारे दोस्ट, बहुत सारे योग चंदमा के दौरा निर्मित होते है क्योंकि वो सबसे सौमिग रहे है और चंदमा जिसका स्ट्रॉंग है विक्ति मनो बली होगा मन का बली होगा खुश रह गा, खुश मिजाज होगा और उको भी खुश रखेगा चंद्रमा मतलब शीतल केते हैं, शीतल मन वाला मतलब वीक्ती का मन औरंजन में मन बहुत लगेगा और वीक्ती मन औरंजन करने वाला भी होगा, तमाम आप फिल्म इश्टार की कुंडिली देखेंगे, तो उसमें आप देखेंगे कि चंद्रमा बहुत अच्छी पोजिशन में है, जो मतलब एक अच्छा मतलब रिजर्ट दे रहे हैं, तो उनका चंद्रमा अच्छा होगा, शुकर अच्छा होगा, उनका शनी अच्छा होगा, उनका अच्छे आपको दिखाई पड़े हैं और हमारी आपकी दुनिया में या जो हमारी जो पॉडकाश्टर्स कह सकते हैं या जो बहुत जल्दी लोग उसको देखना और सुनना पसंद करते हैं उनके लिए राहू अच्छा होता है जब आपको राहू आपकी जन्रलक कुन्ली में अच्छा है और जिनका नहीं अच्छा है वो उसको अच्छा बनाएं उसको अच्छा बनाने के भी नियम है तरीके हैं तो उसको उस तरीके से जब अच्छा बनाएंगे तो यह मान के चलिए कि वो सक्सेस बहुत जल्दी देगा राहू का यही काम है उथल पुथल मचाना अब सार्थक उथल पुथल होगी, तो व्यक्ति सुक्सेस प्राप्ती करें। यह क्या होता है अब का वैसी वासी , भगवान शूर के दरा सूर ग्रह के दरा नीनमित होता है। सूर से द्वादस और दितिये यही शर्त जैसे चंदमा के योगों में लगी है वैसी सूर में सूर से द्वादस या दितिये जब भी कोई ग्रह विराजमान होता है हा इसमें राहू के तू और शनी का मतलब थोड़ा सा वो कहा गया है कि यह उसके माध्यम से वो चीजे नहीं प्लस जिसको मुझे है योग अगर है आपकी कुंडली में बनाद आपको पॉस्टिवी पॉस्टिवी रहे गी भी यह पॉस्टिव रिजर्ट जीवन भर मिलेंगे भी आपके कहीं गुण पॉस्टिव होंगे कहीं आपका भाग पॉस्टिव होगा लक्ष्मी आएगी तो जैसे कि जब कोई दोश होता है या कुंडली कुछ खराब चल रहे होती है तो हम पूजा पाध यग या कोई चीज करके उनको सही करते हैं तो ऐसे ही मान लो मेरी कुंडली में पंच महापुर योग नहीं है पर मुझे लग रहा है कि मेरे इस लिस्ट में यह होना चाहिए यह है पिल्कुल देखियों वास्तों में जो स्टोल जी है उसमें कुरियमाणो को स्राथन दिआ गया है ज़से आप कहते हैं नहीं कि पहुछना तो है रास्ता का साज रास्ते के चैन आपका है जैस sworn हमारी गीता भी में पर बेश है कि कर्म का चैन आपका है Great einezept CSV कर eyesने भाण की एद्हरमियों का ब्राइब फेल तो मतलब नहीं आप यहाँ यहीं मतलब आप ले के जाते हैं यह चीज आप फिल्कुश के सब्सक्राइब करने दोने हैं यह जो बने इसे हमी बनेदें दोने हमकिर एडियूं डोकुश क्लीबवाब कि लिए उप पुरुश क्लीब Darth जो भी ग्रह होना चाहिए ब्रस्वती आपने बताया था ऐसे तो मैं ब्रस्वती अभी जो घूम रहा है वो मेरी कुंडली में बीच में आई नहीं सकता अब मैं चाहे गाये को रोटी खिलाओं चाहे मैं पीपल के नीचे दिया जलाओं चाहे मैं चार चक्कर घुमाओं अब देखे मैं बताता हूँ योग ने आपको क्या दिया रिजट दिया ना अब वो रिजट अगर आपको किसी दूसरे कर्म से मिल रहा है तो वो योग ही तो निर्मित होके आपको रिजट प्राप्त हो रहे हैं आपका उदेश है आपके बैंक में एक अच्छा बैलेंस अ आपको पुस्तेहनी मिल जाए वो भी आपके बैंक का बैलेंस है या अपने कर्मो मतलब को जगाके वो बैंक में एक अठा कल ले है वो यो आपका बैंक बैलेंसी तो गिना जाएगा तो वहां पे कहते ही है कि एक शेशफल क्या है एक रिजट क्या है रिजट जो है उस तक एक अच्छाय योग है, तो अगर आप निर्मित करना चाते हैं, अब जैसे किसी की जभी कंद लिता है Should All All Voilà, पहुत के सूरय और उट्च्छ राष्थ होते हैं. ऑब यह नहीं कि सूरय नीच और उच्छ के नहीं होते हैं. मिलब सूर्र समलिजए झब रहते हिर तो विness देते हैं जब और दें आप देते हैं अच्छ का बात चामैं बख़ा विध का अप हमारे साथ बेठे हैं यAC आप संथ चश्ट हो के सहमत हो के बहुत अच्छ सकद चराइगे और यह तो आप वो तातकालिक उस समय के आधार पे या तो उस उर्जा को जीवन भल लेके चलता है उस व्यक्ति के उस जातक के जीवन भल और या तो वो अगर कोई negativity है और वो व्यक्ति जोती जला रहा है अपने जीवन में किसी अच्छी इनर्जी से contact कर रहा है या परमपिता परमेश्वर परमातमा जो उर्जा का सीम शुरोत परमशुरोत है उसके हचा मनली जे आधिन और उसके स मझाली जे संपर्क में है अपने खराब करमों को अपनी खराब चीजों को मिटाके मलिन तह ब्लियूं अपनी त्याग के तो वह सारी चीजे उनसे प्राप्त हो जाएगी आपके कर जो क्रिया मान है उससे प्राप्त हो जाएगी अब सूर कि बापस आता हूं शुरुवात पर जो मैं आपसे कह रहा था कि हमारी कुंडली है उसमें खाने बने हुए हमारे ग्रहे हैं और एक हमारे कर्म है तो अब आपने मुझे यहां जवाब दे दिया कि मेरे ग्रहे मेरे खा अब हमने क्या किया मानी हमको शस नामक पंच महापुरुष योग उत्पन्न करना है अब सश नामक पंच महापुरुष योग कैसे बन रहा था शनी से बनना था सनी किसके कारक है कर्म के कारक है नयाय के कारक है अनुशाशन के कारक है अब आप अपने जीवन में नयाय कर्म अनुशाशन धारण करिए आप व्यक्ति जो भी है सुबेश प्राता काल चार बजे पांच बजे उठेगा न्याइक होगा नियम से कर्म करेगा ख्याती उसकी फैलेगी कर्म योगी वो कहलाएगा जो शेश नामक पंच महापुरुष योग दे रहा है जो कि उसको प्रारब् कॉंडली से क्या मतलब है यह ग्यान जो है आप विद्याले से या हमारे जो वैदिक विधी है या हमारे वेदोस से ले रहे हैं अब आपको पता ही नहीं अनुशाशन क्या है मैं अलग धंग से बोलूँगा जो मैं समझ सका हूँ कि भाई कॉंडली है अगर मेरी कॉंडली म मेरे पंच महा पुरुष योग है तो मेरा बाइडिफॉल नेचर ही वैसा हुआ कि मैं सुबह जल्दी उठ रहा हूंगा मैं अपने कर्म कर रहा हूंगा मैं सब कुछ अपने आप ही कर रहा हूंगा पर एक ऐसा इनसान है जो कि नहीं कर रहा है वो जब कॉंडली पर आपके कर्मों के कारण आप उस चीज को अचीव कर लोगे जो आपका गोल है नहीं तो ग्रही प्रशन हो रहा है जैसे मेरी बास मतलब इसको मैं और शॉर्ट फार्म में समझा देता हूं आप एक आफिस में आपने जॉब की एक विक्ति है एक आफिस का उसका बास है व जिसने मालब साधान इसकेल पर समाली जे जॉब में उससे जुड़ा है अब उसने बहुत अच्छे कर्मे कि है बहुत अच्छी चीजे की अब बढ़ाएगा तो बढ़ाएंगे तो ग्रे ही अब उसने बास को प्रसंद कर लिया कि वह रूटीन से टाइम से आ रहा है अपन सारे वर्क पूरा कर रहा है जितने भी प्रेजंटेशन है बहुत अच्छे यूनीक दे रहा है अच्छे आइडियाज है तो प्रसंद तो बहुत ही होंगे तभी तो आपको मिलेगा तो जो यह स्रेश्टी को की जिम्मेदारी दी गई है यह भी तो परमात्मा ने प्रभू ने एक प्रत्वी नाम के आफिस खोल के रखा है और वो जो नो ग्रेह नाइन प्लानेट है हमारे 27 इस्टार है ट्वैल हमारी रासी है उनको दे दिया है जिम्मेदारी कि आप लोग इसको देखिए आप लोग देखिए अगर वो खराब कर्म कर रहा है तो उनको आप दंड दिजिए या उसको दुख दिजिए या उसको उसकी इच्छा पूर्ची से वन्चित रखिए और वो स्रेष्ट कर्म कर रहा है अच्छे प्रभाव में जी रहा है और किसी खराब चीजों में सलिप नहीं है तो वैसे फल उसको मिल रहा है यह टोटल चीजे समझ लिजे नि और वो चीजों पर हम लोगों ने सुर्वाद में बात की लेकिन हम यह बूल गए कई जगे आपने देखा हो गए बहुत खराब तरीके से बहुत लोग बड़े उचाई पे गए वो तहीं गिर गए विजे मालिया के बाई एक समय कहते थे आरे वो भाई विजे मालिया जी ह यह भी करते हैं वो भी करते हैं आज चारो तरफ विजे मालिया जी की बदनामी है विजे मालिया कहिए जी क्यों कहेंगे हमाया देश में स्कैम किया है तो विजे मालिया की चारो तरफ बदनामी है दूसी तरफ एक देखिए मेहूल चौकसी थे तमाम ऐसे मतलब नहीं किया उनकी इमेज हो गई उन्ही के घर वालो वाले उनकी करण जो है प्रताडित हुएं क्या किया उन्होंने कुकर्म आप अकर्म और सतकर्म और कुकर्म में से जब भी चुनाओ की बात आया तो सतकर्मों का चुनाओ करेंगे तो श्रेष्टा की तरफ जाएंगे आपके तीसी तरफ मोदी जी ने संघर्ष किया और सतकर्मों का चुनाओ किया आज कहां है वेस्ट्विक पटल पे उनको हर सम्मान दिया जा रहा है आज सोवियत संग रशिया ने देखिए सर्वस्रेष्ट सम्मान से उनको सम्मानित किया किसके कारण उन्होंने अपने क्रि उनके लगन में विराजमान केंदर भाव में पर्थम भाव में विराजमान देखिए उनके साहस के आगे कोई टकता दिखाए नहीं पड़ता है कितनी राजनिती पार्टी आए एक हुई नई सरकार बनेगी नई होगा अंतता तीसरी बार लगातार पीम बने देश के और उ इंडोस्तान को देखिए ञर्वार नई पहचांद ला रहा है महान भारत रट को नई उजण पर लें यह हैं हमारी एस्टरॉलजी में जो हमारे फनक्शन दिए हमारे जो एक्वेशन दिए हमारे जो अुस पämänर वा पूच्छ होना इसी इब आरा मैं तो आज के निए आपक राहुल गांदी का जो परिश्रम चाहे उन्होंने वो लंबी यात्रा करी हो या उनका जो एक जुडाओ देश से जुबन रहा है कही न कहीं ऐसे एस्ट्रोलाजर ऐसे पॉलिटीशन के आप देखते हैं उनके गरहों में शिफ्ट आ रहा है बिल्कुल क्योंकि मुझा सा रखता है कि जो एक उनकी इमेज थी हो पपू वाली में जो चलती थी इस चेंजिंग उनकी एक अच्छी इमेज सामने आ रही देखे मैं इस पर थोड़ा सा बता रहा हूँ अगर राहुल गांधी जी में अगर यह मांद के चलिए कि बहुत अच्छे क्रियामान मतलब उसको हटा दीजिए संचित कर्म और प्रारब्द बहुत अच्छे होते तो एक संचित कर्मों के माध्यम से उनको जन्मतो बहुत अच्छी जगे मिल गया लेकिन वह एक कॉंग्रिस बना नहीं पाई कि जो उनको एक वही प्रदानमंत्री बनने की इच्छा एक वह पूरी हो जाती या वह दैट टाइम समझ लिजे उनके हाथ में सत्ता थी भी प्राहुल प्रदानमंत्री बन भी सकते थे लेकि योगास उनकी कुंडिली में दैट लेकिन अभी वह योग उनकी कुंडिली में बना नहीं कि उन्हों वह धर्म का दामन थाम नहीं पाई उन्होंने समय समय पे वह हिंदू पर प्रशन उठा दिया उन्होंने हमारी संस्किति या तमाम अलब एक व्यक्ति या से लेके एक सरकार को गेंने के चकर में पाटी को वो उस मूल को घेल लेते हैं वो जड को घेल लेते हैं उस असकारों को भूल जाते हैं अब आपने पॉलिटिक्स की बात छेड़ दिये तो मैं थोड़ा सा बता देता हूं यह जो चुनाओ था बड़ा दो हजार चौबिस का जो आम चुनाओ था यह बड़ा अलग और राहुल जी की कुंडली के आधार पे ये चुना हो गया। मंगल के दिन रिजाट आया। मोदी जी की मंगल की महादसा चल लाई है। और मंगल उनका लगनका स्वामी है। और मंगल के माध्यम से ही रूचक नामक पंच महापुरुष योग बना हुआ है। दूसरी तरफ राहुल गांधी को देख लिए। उन्होंने धार्मका वो धारन नहीं कर आया। जो भी उनका वेल विशर या उनको जो जो परामर्श देने वाला था वो गाइडेंस देने वाला वो ये गाइडेंस नहीं दे पाया कि हमारे हां संसकार क्या है। राहुल गांधी उसी समय चुनाव हार गए थे जब उन्होंने एक सम्हली जे चुनावी सभा में एक वही सम्हली जल पिया और वही जल अपने मस्तक पर डाल लिया। आप देखिएगा वीडियो प्चक करिएगा। हमारे यह कहा गया है कि मलब मस्तक पर ब्रहमांड है हमारा और भाई मस्तक सबसे उचा प्रभू ने इससी लिए दिया है। वहां पर जूठा जल आपने डाल लिया। उसी जगे आप मोदी जी के संसकारों में सनातन कूट-कूट के भरा हुआ हुआ है। व्याप्त है। राम मंदिर की स्थापना होती है। तो वह निर्जिला वरत रहते हैं। दूसी तरफ। तो ऐसा नहीं है कि राहुल जी उस इस्तिती में आ नहीं सकते हैं। उनको अपने क्रियामार जगाने होंगे। धर में के प्रति उनको अपनी आस्था को बढ़ानी होगी। वह भावना लगनी होगी। किसी पर प्रस्ट नहीं किया जाता है। आप जिस सम्मंद में ग्यान रख नहीं रहें। या तो आपने सनातन संस्कति, आपने हमारे संस्कति, आपने हमारे वेद, उपनिशद, पुरान या हमारे हिंदुत के बारे में पढ़ा होता। तब आप उस पर प्रश्न लगाते तो ठीक था। तो वहां पर वहां पर एक कहते हैं कि परफॉर्मेस अच्छी देते देते वह रहें। यह एक्चोली चीजे हैं और यह जो भी व्यक्ति है एक नेक समय, एस्टेरोलोजी के समी पाता ही आता है यह मैं लिकित सब्धों में दे सकता हूं। लिखित दे सकता हूं, हर व्यक्ति एक नाएक समय ऐसी उसके अंदर भावना जागरित होती है जब ग्रह इस्तितिया चाहे वो महादसाव के माध्यम से हो या ग्रह गोचर के माध्यम से, तब जब आता है तो वो एस्टोलोजी के पीछे, संस्किति, सनातन के पीछे, हमारे ध वर्सों से नास्तिक अपनी भावना जागरत की हुए, तमाम लोग आये अपनी कुंडली दिखाने, उससे पहले उन्हों ने कभी कुंडली ही नहीं बनवाई थी, और फिर जब वो चारो तरफ से समस्याओं ने उनको घेड लिया, तो उनको कुछ समझ नहीं आया कि क्या कर है, तब देखा गया किस ग्रे की महादसा चल लए थी, और छोटे छोटे उपायों ने उनका जीवन बदल दिया, यह हमारी समाली जे वेदों की ताकत, यह है इस्टोलोजी की ताकत, मैं बता रहा हूं, आज का पॉड़कास इतना इंट्रेस्टिंग है, मतलब जो लोग व दाएकोंने मंदिल लगा दीजे या यह भगवान रख दीजे हमने उनको वैदिक knowledge दी है, कुड़ी information दे दिया आप ने उनको आज कि actually astrology वर्क कैसे करती है और जब किसी को यह ग्यान हो जाता है कि astrology वर्क कैसे करती है तो वो अपनी astrological facts को अपनी life में implement कर सकता है, अपनी life को बहतर बनाने के लिए और आपने बहुत ही शांदर तरीके से टाइम देते हुए ना एक एक चीज बहुत अच्छे एकस्प्लेइन की है पौडकास काफी लंबा हो चुका है पर मैं वीवस से रिक्वेस्ट करूँगा कि आप भले तुकडों में देखिए पर चीजों को समझ स के देखिए गा एक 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 चीजिकव जोने लास्ट में है सारे कारकों को बता-या है हर एक एक लGM के बारे में हर एक राशी के बारे मैं बताया है कि किस राशी कि लिए क्या किया जाए अप लिए इसको आराम से निए और धीरे धीरे करके उनको अपनी लाइफ में नेट्प्लिक्स एमेज़ान प्रैम पे सीरीज देखने में ये चोटी हैबिट्स अगर हम पाँच-पाँच मिनिट की भगवान भक्ती में लगा देते हैं तो शायद कुछ नुकसान नहीं तो हर चीज में फायदा ना देखके कुछ चीज़ा कर देनी चाहिए हो सकता है या बहुत ही इंसाइट्फल पाटकास राए है और मैं जानली बुक्स पर करता हूं आपने बुक्स भी लिखिय हुई है और में पास जब यह पॉडकस आया तो मैं इस होता है जो भी जायज है वहां जो बात हुई हम लोगों की वो ग्यान के सागर की हुई है ग्यान के मतलब समय जन्दमों जन्दमों की जो यात्रा है एस्ट्रोलोजी जो समय जीवन जोती है उस पे होई है तो ये निश्चित है कि एमान के चलिए कि जो भी ऐसे लोग हैं जिनका मतलब भक्ती है भाव हैं जो मतलब एक अच्छी उर्जा लेना चाहते है ज्ञान बढ़ाना चाहते है वो निश्ची तोर पर कनेक्ट भी होंगे चीजों को उपयोग में भी लाएंगे लोगों तक पहुचाएंगे भी क्योंकि ये भी एक बहुत अच्छा सतकर्म है मतलब लोगों को जैसे हमारा ज्ञान आपका हम और आप बैटके जो वार्ता कर रहे है वो हजारों लाखों लोगों तक जो पहुच रही है अगर वो लोग भी लोगों तक पहुचाएंगे तो ये कही न कहीं ज्ञान फैलेगा प्रसार होगा हमारी सनातन संस्कृति हमारी विद्या इसलिए असीमित मतलब समझे लिए उसका भंडार अभी तक भी लोगों तक है क्योंकि वो हमारे हाँ प्रसार की चीज़े है जो जो कहते थे ना पहले है कि जो हमारे वे पुराने मौखिक थे जी जी तो अब वक्त वही आगया पॉडकास के दुरूब हम मौखिक ही कर रहे है आपको ट्रांसफर कर रहे है आप सेव कीजिए आप ट्रांसफर कीजिए उसका लाव उठाइए रमेडीस कीजिए और चीजों से जो भी दोस हैं योग हैं योग है तो योग का मतलब आपके जीवन में अपार्चुनिटीस हैं और उस अपार्चुनिटीस का आप लाव उठाइए दोस हैं तो कमी है कमी से भैवीत नहीं होना है आप योध्धा हैं आप योध्धा हैं आप मतलब समय लिजे ऐसे देश में हैं जहां हमारे हाँ भगवान राम भगवान क्रेश्न की मतलब गाथाएं हैं बताया गया है उनके बारे में भगवान श्यू के बारे में बताया गया है तो आपको लिए पूरसार्त आपके लिए समय लिजे सबसे बड़ा एक अस्त्र है तो आप उस अस्त्र का प्रियोक करके अपने जीवन को समयलिजे शाकार कीजिए और हमारे सनातन संसकती से अपने जीवन को समयलिजे परवर्टित कीजिए बिल्कुल सही तो बहुत शलागा सर आपको शुमे बुरा कर बहुत आपने इंफॉरमिशन दी थैंक यू बरी माच फो बिग अन दिस शो थैंक यू सुमस्ट अपने इस एस्टो कोच हरीद्वार डॉक्टर कुवर हर्शिद राजवी